Hello friends, welcome to Sonam Fashion. Boat neck blouse design बनाएंगे। blouse के बैक पार्ट की लंबाई रखी है तेरह इंच, शोल्डर छः इंच, आर्म होल छः इंच, सीना साढ़े नौ इंच एंड कमर के लिए साढ़े आठ इंच रखा है। यहाँ पर हम छोटे साइज का blouse बना रहे हैं, अट्ठाईस साइज का। गले की मार्किंग करेंगे तो गले की चौड़ाई रखी है तीन इंच। गले की लंबाई के लिए साढ़े नौ इंच पर निशान लगाएंगे। नीचे की तरफ से भी गले की चौड़ाई हमने तीन इंच रखी है। इसके बाद देखिए एक निशान लगाएंगे हम यहाँ डेढ़ इंच पर, ऊपर की तरफ ढाई इंच पर निशान लगाएंगे और इसे कुछ इस तरीके से तिरछे में मिला देना है। अब ऊपर की तरफ से एक निशान तीन इंच पर लगाते हुए इसे बोट नेक का शेप दे देना है और यहीं से देखिए हमें इसे कुछ इस तरीके से नीचे की साइड मिला देना है। गले की मार्किंग हो चुकी है, इसी मार्किंग पर हम इसकी कटिंग कर लेंगे। इसके बाद देखिए मैंने यहाँ पर ये पेपर पेस्टिंग लिया हुआ है। पेपर पेस्टिंग को हम डबल फोल्ड करके रखेंगे। इसके ऊपर हमें अस्तर को रखना है और एज it is हमें गले की मार्किंग कर लेनी है पेपर पेस्टिंग के ऊपर। बाहर के साइड से लगभग डेढ़ इंच एक्स्ट्रा कट करते हुए हमें इसे कट कर लेना है। और अब जो हमने गले का शेप बनाया है इसके ऊपर, वहाँ से भी हम इसे कट कर लेंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से गले को शेप दिया है। इसे साइड में करेंगे। अब रखेंगे हम अस्तर। अस्तर के ऊपर पेपर पेस्टिंग को रखना है और इसे आयरन की हेल्प से अच्छे से चिपका लेना है। यहाँ पर पेपर पेस्टिंग को चिपका लिया है। अब लेंगे हम मेन फैब्रिक। मेन फैब्रिक के ऊपर हमें अस्तर को रखना है एकदम अच्छे से सेट करते हुए। इसके बाद हम इसे पिन लगाकर अच्छे से सिक्योर कर लेंगे। अब देखिए हम लगाएंगे गले में सिलाई। तो सिलाई हम यहाँ पर एक पैर या हाफ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए लगाएंगे। जिस शेप में हमने गले को कट किया है उसी शेप में हमें इसके ऊपर सिलाई लगाते आना है। गले में सिलाई लगाने के बाद एक सिलाई हम इसमें नीचे की साइड कमर की तरफ लगा लेंगे। इसके बाद गले के अंदर जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है हमारा मेन फैब्रिक का, उसे हमें कट करते हुए निकाल देना है। बीच में से भी हम इसे कट कर लेंगे जहाँ से बोट नेक का शेप दिया था।
सारा एक्स्ट्रा कपड़ा कट करने के बाद हम लगाएंगे इसमें छोटे-छोटे से कट। कट लगाते टाइम हमें याद रखना है कि सिलाई वाला धागा हमारा नहीं कटना चाहिए। पूरे गले में कट लगाने के बाद देखिए कुछ इस तरीके से हम इसे पलटते हुए सीधा कर लेंगे। तो ये अस्तर हमारा नीचे की तरफ चला जाएगा और मेन फैब्रिक हमारा ऊपर की तरफ आ जाएगा। सुई की हेल्प से हम इसके कॉर्नर को सेट कर लेंगे अच्छे से, जहाँ से बोटने का शेप दिया है। सेम इसी तरीके से दूसरे साइड वाले कॉर्नर को भी हम अच्छे से निकाल लेंगे सुई की हेल्प से और इसे अच्छे से सेट करते हुए रखेंगे इस तरीके से। अब इसके ऊपर देखिए हमें एक सिलाई और लगानी है फिनिशिंग के लिए। तो फिनिशिंग वाली सिलाई हम बिल्कुल गले के किनारे लगाएंगे। आप चाहें तो इसे आयरन करके भी सेट कर सकते हैं अच्छे से। ये देखिए कुछ इस तरीके से हम फिनिशिंग वाली सिलाई बिल्कुल गले के किनारे लगाते आएंगे। गले में सिलाई लगाने के बाद एक सिलाई हम इसमें नीचे कमर की साइड भी लगाएंगे। इसके बाद देखिए हम इसे उल्टा करेंगे और दोनों साइड से भी हम मेन फैब्रिक एंड अस्तर को आपस में जोड़ते हुए सिलाई लगा लेंगे। सिलाई के बाहर जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा देखिए मेन फैब्रिक का है उसे कट कर देना है। यहाँ पर हमारे blouse में मेन फैब्रिक का एक्स्ट्रा कपड़ा नहीं है क्योंकि हमने दोनों को एक साथ कट किया था, ये बिल्कुल सेम साइज का। इसके बाद देखिए शोल्डर के सामने से पलटते हुए हम इसके ऊपर बैक टक्स की सिलाई लगा लेंगे। बैक टक्स की सिलाई हमें ऊपर की साइड चार इंच तक लगानी है। सेम इसी तरीके से दूसरे बैक टक्स की सिलाई लगा लेनी है। ये कुछ इस तरीके से कंप्लीट हुआ है। इसे अभी हम साइड में करेंगे। इसके बाद एक कपड़े का पीस लिया है, लंबाई रखी है नौ इंच और चौड़ाई रखी है साढ़े तीन इंच। इसे डबल फोल्ड करेंगे पलटते हुए और चारों तरफ से कवर करते हुए इसके ऊपर एक सिलाई लगा लेनी है। चारों कॉर्नर को कट करना है। एक कट हम इसके बीचों बीच सेंटर में लगाएंगे। कट सिर्फ हमें एक पीस में लगाना है, दोनों परत हमारे नहीं कटने चाहिए कपड़े के। और इसे हम इसी कट से पलटते हुए सीधा कर लेंगे। कॉर्नर को अच्छे से सेट कर लेंगे। इसके बाद हमने ली हुई है यहाँ पर ये लेस गोल्डन कलर की और अब इस लेस को देखिए हमें इसके किनारे से अटैच करना है। कॉर्नर को पा, के पास हमें लेस को बिल्कुल थोड़ा सा मोड़ देना है तो ये लेस हमारे इसी शेप में अच्छे से बैठ जाएगी।
इसके बाद देखिए हम बनाएंगे इसमें छोटी छोटी सी चुन्नट कुछ इस तरीके से। सारी चुन्नट को एक साथ इकट्ठा कर लेंगे, इसके ऊपर लेस को रखेंगे इस तरीके से और लेस के ऊपर देखिए हमें सिलाई लगा देनी है। आप चाहें तो हाथ की हेल्प से भी इसमें सिलाई लगा सकते हैं। यहाँ पर ये देखिए कुछ इस तरीके से बो बन के कंप्लीट हो चुका है। इसे करेंगे साइड में। अब हम blouse को लेंगे और blouse के गले में भी देखिए हमें लेस को अटैच करना है। <coughs> तो जहाँ पर भी हमारे blouse में कॉर्नर आएंगे वहाँ पर हमें लेस को हल्का सा मोड़ देना है और सिलाई लगा लेनी है। लेस को हम थोड़ा सा भी नहीं खींचेंगे, बिल्कुल हल्के हाथों से लेस को सेट करते जाना है गले के शेप में और इसके ऊपर एक सिलाई लगाते आना है। सो देखिए कुछ इस तरीके से हमें गले के किनारे लेस को अटैच कर लेना है बहुत ही अच्छे तरीके से। जो भी एक्स्ट्रा धागा देखिए उसे कट कर देंगे। गला बनके कंप्लीट है। जो वो बनाया था उसे हम नीचे की साइड रखते हुए टक कर देंगे। ऊपर की साइड देखिए हमें एक सो बटन को टक करना है, तो हम इस सो बटन को चार से पाँच बार धागा डालते हुए अच्छे से टाइटली टक कर देंगे। इसी के साथ देखिए हमारे ये blouse का डिज़ाइन बनके कंप्लीट हो चुका है। blouse का फाइनल लुक कुछ इस तरीके से आया है। वीडियो पसंद आए या थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगे तो वीडियो को लाइक तथा चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।